नमस्कार, आदावर्द है, मैं डॉक्टर आरिफ और आप देख रहे हैं zee aarif zee YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, एक शेर के साथ शुरुआत करता हूं कि सभी का दिल दुखाती है, किसे आबाद करती है। सभी का दिल दुखाती है, किसे आबाद करती है, ये दारू चीज है ऐसी जो घर बर्बाद करती है। तो दोस्तों, हमारे देखने वाले जितने भी व्यूअर्स हैं, अगर वो शराब पीते हैं तो वो आज से ये अहद लें और हमारे साथ एक प्रण लें कि हम शराब नहीं पिएंगे और शराब नहीं छुएंगे, दारू पूरी तरीके से हम छोड़ देंगे। तो दोस्तों, दारू के बहुत ज्यादा घातक नुकसान हैं। आप अगर कहीं से आते हैं, आपके घर में शराब पी करके अपने घर में स्वयं अगर आते हैं तो आपके माता पिता, आपके छोटे भाई बहन आपको देखकर सहम जाते हैं, क्योंकि आपने इस शैतान को अपने अंदर समा के रखा है। तो दोस्तों, जो भाई अगर शराब पीना छोड़ना चाहते हैं तो वो छोड़ सकते हैं, और अगर वो बिना कहे छोड़ सकते हैं, बिना कोई दवा लिए हुए। और जिन लोगों से अगर शराब नहीं छूट रही है तो उसके लिए भी मैं बताऊंगा। और जो लोग शराब नहीं छोड़ना चाहते हैं, बहुत ज्यादा शराब के लती हो गए हैं, तो उसके लिए भी मैं आपको एक बेहतरीन योग बताने जा रहा हूं। तो चलिए दोस्तों, आप एक बार फिर मेरा ये शेर सुने ताकि आपके ईमान ताजे हो जाएं कि सभी का दिल दुखाती है, किसे आबाद करती है। ये दारू चीज है ऐसी जो घर बर्बाद करती है, जो रिश्तों को आपके बर्बाद कर देगी, आपके भाईचारा, याराना, दोस्ताना, आपका सभी कुछ बर्बाद होकर रह जाएगा मेरे भाइयों। और आपके साथ रहेंगे तो केवल और केवल वही शराब पीने वाले लोग, और आपके साथ अच्छे लोग कतई नहीं रहेंगे। इसलिए समाज में एक अच्छा मुकाम पाने के लिए आपको शराब को त्याग देना ही जरूरी है। तो ये थी आज की छोटी सी मेरा आपके तरफ से निवेदन। तो चलिए अब हम वो चलते हैं जो आपको शराब छुड़ाने में बहुत ही ज्यादा कारगर है और बहुत सारे लोगों को इससे फायदा भी हुआ है। और मैं चाहता हूं जिन माताओं बहनों के यहाँ, जिनके भाई, जिनके पति, जिनके बेटे शराब पीते हैं, तो इस वीडियो को वो जरूर देखें और इसका उपयोग करें ताकि आपके घर में अमन और चैन शांति बनाई जा सके। तो मेरे भाइयों, अब नुस्खा नोट करने के लिए आप कलम और कागज को उठा लीजिएगा और मैं आपको सामग्री नोट करा रहा हूं और जिससे आपको बहुत ही पूर्ण रूप से लाभ होगा। और सामग्री नंबर एक है जिसे कहते हैं हम लोग अजवाइन। अजवाइन का तो आप लोगों ने नाम सुना होगा गांव देहात में। अजवाइन आपको लेनी है 50 ग्राम। जी हाँ दोस्तों, अजवाइन आपको 50 ग्राम लेनी है और उसका चूर्ण पीस लेना है अजवाइन का। और उसके बाद आपको 20 पीस लेने हैं लौंग के। बढ़िया लौंग आपको लेनी है अच्छी। आपने 20 पीस लौंग के ले लिए और 20 पीस ले लीजिए आपने इलायची।
ये तीन चीजें हो गई मेरे भाइयों। और उसको आपको क्या करना है कि इसको आपको तीन चीजें हैं और इसमें आपको ये लौंग, इलायची और ये अजवाइन तीनों का चूर्ण आपको बना लेना है। और रात में 300 ग्राम पानी में, मिट्टी के बर्तन में आपको 300 ग्राम पानी रखना है और उसमें ये तीनों चीजों का चूर्ण आपको डाल देना है। ये चूर्ण जब पड़े पड़े कम से कम 24 घंटे चूर्ण को पड़ा पड़ा रहने दीजिएगा और उसके बाद इसको हाथों से उस चूर्ण को अच्छी तरीके से पानी में मसल लीजिएगा और उसके बाद वो 300 ग्राम पानी में जो फूल रहा था फिर उसमें 200 ग्राम पानी और आप मिला दीजिएगा। ऐसे करके आपका ये आधा लीटर पानी हो जाता है और आप इसको हल्की मध्यम आंच में पकाने का सिलसिला शुरू करें। धीरे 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 जब पानी पकते पकते आपका 200 ग्राम बचता है, जब आपका पानी पकते पकते 200 ग्राम बचता है तो मेरे दोस्तों इस पानी को आप रख दीजिएगा किसी अच्छे बर्तन में और उसको थरा लें। थराना तो जानते हैं, उसको हिला डुला नहीं, उसको आप अच्छे से थरा लें। जो पहले तो उसको कपड़े से आप सूती कपड़े से उसको छानेंगे और उसके बाद उसको रख देंगे ऐसे जहां पर वाइब्रेशन ना हो, जहां पर धक्के ना लगे, वो पानी आप थरा लीजिएगा। आप उस पानी को थराने के बाद आपको एक शीशी में पानी को भर लेना है। और जो शराब पीने वाले लोग हैं, चाहे तो चार चार बूंद तीन टाइम चाय में डालकर पी सकते हैं, चाहे तो चार चार बूंद डाल करके आप पानी में पी सकते हैं। आप देखिएगा, आपको पहले ही हफ्ते में एक बहुत जबरदस्त, वो बेहतरीन रिस्पांस मिलेगा। क्या आप कहेंगे कि डॉक्टर आरिफ साहब, यकीनन आपने हमारे घर को बर्बाद होने से बचा लिया। और जो भाई जो भाई अगर से इस दवा को बनाने में कुछ हिचकिचाहट महसूस हो रही हो या ना समझ पाए हो तो मैं अपना नंबर दे देता हूं। मेरा नंबर है nine four five one four seven nine six four one. तो दोस्तों एक बात और कहूंगा कि अगर अभी तक हमारे zee aarif zee YouTube channel को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और शेयर करें अपने रिश्तेदारों में, घर अपने घर वालों को इस वीडियो को दिखाएं और ये सामग्री बना करके उन पर उपयोग करें, जिससे कि आपकी बहुत पुरानी से पुरानी शराब की आदत पूरी तरीके से छूट जाएगी। फिर मिलते हैं दोस्तों, खुदा हाफिज, अस्सलाम वालेकुम।